तो जैसे ही मैं अपने फ़ोन में मैप एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ ऑटोमेटिकली लोकेशन एनेबल हो जाता है एंड जैसे ही मैं मैप से बाहर आता हूँ लोकेशन ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाता है। ठीक इसी तरह से जैसे ही मैं अपने फ़ोन में कोई भी वीडियो प्ले करता हूँ ऑटोमेटिकली स्क्रीन रोटेट होकर लैंडस्केप मोड पे चला जाता है एंड जैसे ही मैं उस एप्लीकेशन से बाहर आता हूँ वो ऑटोमेटिकली पोर्ट्रेट मोड में आ जाता है। तो इस तरीके का ऑटोमेशन आप भी अपने सैमसंग की फोन में एनेबल करके रख सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे पांच ऑटोमेशन बताऊंगा जो आपकी डेली लाइफ में बहुत ज्यादा काम में आएगा। नाउ अगर आप अपने फोन को दिन भर इस्तेमाल करते हो एंड आपको पता ही नहीं चलता कि बैटरी परसेंट कब बहुत ज्यादा गिर जाए, तो इस केस में आप ऑटोमेशन लगा के पावर सेविंग मोड को ऑटोमेटिकली एनेबल कर सकते हो। इसके लिए फोन की सेटिंग्स को ओपन करके Modes and Routines के अंदर चले जाना है, then routines. ना इसके लिए प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करना है, then if, then battery level के ऊपर टैप करना है एंड आप यहाँ पे कोई भी अमाउंट दे सकते हो, मतलब परसेंटेज का। मैं यहाँ पे सपोज 25% दे दिया, फिर बिलो ही इसे रहने देते हैं, डन। अब देन कंडीशंस के ऊपर टैप करना है, then power saving and power saving on, done. अब इसे सेव, यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी नाम दे सकते हो, कोई भी आइकन चूज कर सकते हो, देन डन। एंड यहाँ पे ये रूटीन ऐड हो गया। तो अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो अपने फ़ोन को चार्ज में लगा के भूल जाते हो ऑफ करना एंड रात भर अगर आपका फ़ोन चार्ज होता है, तो इस केस में आपके फ़ोन के अंदर जो बैटरी है वो हार्म होता है, डैमेज होता है। लॉन्ग टाइम में आपको आपकी बैटरी को चेंज करना पड़ सकता है। तो इस केस में आप बैटरी प्रोटेक्शन को एनेबल कर सकते हो ताकि एक पर्टिकुलर एक चार्जिंग परसेंटेज में आके ऑटोमेटिकली आपका फोन चार्ज होना बंद हो जाए। तो इसके लिए प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करके इफ के ऊपर टैप करके आप स्पेसिफिक टाइम आपको चूज करना है। तो स्पेसिफिक टाइम मैंने यहाँ पे तकरीबन 11 बजे दे दिया, 12:30 पीएम। आप यहाँ पे एवरी डे चूज कर सकते हो या फिर स्पेसिफिक डेट दे सकते हो। मैंने यहाँ पे एवरी डे रखा है 10:30 पीएम, डन। देन यहाँ पे एक और कंडीशन ऐड करना है, तो इसके ऊपर टैप करके चार्जिंग स्टेटस, देन चार्जिंग को टैप करना है, डन। अब देन वाले कंडीशंस के ऊपर टैप करना है एंड चले जाना है बैटरी के ऊपर, then battery protection on. Now आप यहाँ पे किस लेवल का बैटरी प्रोटेक्शन ऐड करना चाहते हो, बेसिक, एडेप्टेड या फिर मैक्सिमम। मैं मैक्सिमम पे रहने देता हूँ, फिर डन। नेक्स्ट, जैसे कि फोन पूरी रात चार्ज होने वाला है तो यहाँ पे फास्ट चार्जिंग को ऑफ कर देते हैं। तो इसके लिए एक और कंडीशन हम ऐड करेंगे। तो देन के ऊपर टैप करने के बाद बैटरी, फिर फास्ट चार्जिंग एंड इसे ऑफ, डन। तो रूटीन क्रिएट हो चुका है, अभी इसे सेव करना है। सेव एंड अपने अकॉर्डिंगली कोई भी लोगो आइकन आप देख सकते हो एंड नाम दे सकते हो इसका, फिर इसे आपको सेव कर देना है, डन। अब स्मार्टफोन के अंदर सबसे ज़्यादा बैटरी कंज्यूम होता है लोकेशन सर्विसेज को अगर आप एनेबल करके छोड़ देते हो। तो अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो लोकेशन सर्विसेज को इस्तेमाल करते हो या फिर अगर आपने कोई भी राइड किया खाना मंगवाया, लोकेशन को एनेबल किया, उस केस में आपने देखा होगा कि आप उस एप्लीकेशन से तो बाहर आ गई बट स्टिल बैकग्राउंड में आपका लोकेशन सर्विस एनेबल हो जाता है। तो इस केस में आप ऑटोमेट करके रख सकते हो ताकि जैसे ही आप उस एप्लीकेशन से बाहर आए ऑटोमेटिकली लोकेशन सर्विसेज आपका ऑफ हो जाए। तो आप देख सकते हो मेरी फ़ोन में लोकेशन ऑफ है, बट जैसे ही मैं मैप को ओपन किया ऑटोमेटिकली लोकेशन एनेबल हो गया। जैसे ही मैं मैप से बाहर आया ऑटोमेटिकली लोकेशन ऑफ हो गया। ऑटोमेट करने के लिए सेटिंग्स के अंदर जाना है, then modes and routines, फिर यहाँ पे आपको रूटीन के अंदर आना है, प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करना है, इफ के अंदर आपको टैप करके ऐप ओपन को सिलेक्ट करना है, फिर उस एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो मैं यहाँ पे मैप के लिए लगाऊंगा, तो मैप यहाँ पे मैंने सिलेक्ट की, फिर डन, फिर आपको देन कंडीशंस के ऊपर टैप करना है एंड यहाँ से आपको फाइंड करना है लोकेशन। यहाँ पे लोकेशन आ गया, लोकेशन के ऊपर आपको टैप करना है, ऑन डन। अब यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा व्हेन रूटीन एड्स, मींस कि जैसे ही आपका मैप से अगर आप बाहर आओगे तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। तो इसके लिए आपको इसके ऊपर टैप करके फिर लोकेशन के ऊपर सेट कस्टम एक्शन के ऊपर सेट करना है, देन सेटिंग्स के ऊपर एंड यहाँ पे ऑफ डन डन डन। फिर आप यहाँ पे कोई भी नाम देके डन, फिर सेव एंड रूटीन यहाँ पे सेव हो चुका है। और मैप के अलावा आप कोई भी एप्लीकेशन के अंदर कर सकते हो जिसके अंदर भी ओपन करने पर आपकी लोकेशन परमिशन पूछा जाता है, लाइक कोई बैंकिंग एप्लीकेशन हो गया, कोई फूड डिलीवरी एप्लीकेशन हो गया, कोई राइड एप्लीकेशन हो गया जैसे कि रैपिडो, उबर, ओला वगैरह। अगर आप कहीं पे काम करते हो या फिर स्टूडेंट हो एंड आप चाहते हो कि जैसे ही आप उस जगह पे एंटर हुए, जैसे ही आपका फोन उस वाईफाई से कनेक्टेड हो, ऑटोमेटिकली आपका फोन साइलेंट मोड पे या फिर डीएनडी में चला जाए। तो प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करके इफ के ऊपर टैप करना है एंड वाईफाई नेटवर्क को चूज करना है। अगर आप उसी नेटवर्क से कनेक्टेड हो तो आपको कनेक्टेड लिस्ट यहाँ पे शो हो जाएगा, अदरवाइज आप मैनुअली भी अपने वाईफाई नेटवर्क को ऐड कर सकते हो। तो वाईफाई नेटवर्क को मैंने ऐड कर दिया, अब डन। नेक्स्ट अभी देन कंडीशंस के ऊपर टैप करना है, देन आपको चले जाना है साउंड एंड वाइब्रेशंस के ऊपर, साउंड मोड एंड वॉल्यूम। आप यहाँ पे वॉल्यूम को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो, एकदम साइलेंट रख सकते हो या फिर वाइब्रेट पे डाल सकते हो, फिर डन। अब यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा व्हेन रूटीन एंड्स, मतलब कि आप जैसे ही इस वाईफाई से बाहर आओगे उस केस में आप क्या करना चाहते हो। तो इसके ऊपर टैप करके तो वाईफाई से कनेक्ट करने से पहले आपका कैसा सेटिंग था, क्या आप उसी टाइप का रखना चाहते हो या फिर आप नॉर्मल कर देना चाहते हो। यहाँ पे तीनों ऑप्शंस आपको मिल जाएगा। तो सपोज मैं चाहता हूँ कि ये नॉर्मल हो जाए एंड यहाँ से सारे वॉल्यूम को मैंने इंक्रीज कर दिया, फिर डन एंड डन, फिर डन। तो रूटीन सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अभी सेव एंड आप यहाँ पे कोई भी नाम दे सकते हो, आइकन चूज कर सकते हो एंड डन। तो रूटीन सक्सेसफुली क्रिएट हो गया। ठीक इसी तरह से जैसे ही मैं अपने फोन में कोई भी वीडियो प्ले करता हूँ, ऑटोमेटिकली स्क्रीन रोटेट होके लैंडस्केप मोड पे चला जाता है एंड जैसे ही मैं उस एप्लीकेशन से बाहर आता हूँ वो ऑटोमेटिकली पोर्ट्रेट मोड में आ जाता है। तो इसके लिए प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करना है, देन इफ एंड यहाँ पे आपको चूज़ करना है उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को। तो सपोज़ मैं यहाँ पे गैलरी एप्लीकेशन को देना चाहता हूँ, तो गैलरी के अलावा आप कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन भी सेट कर सकते हो जो भी ओटीटी प्लेटफॉर्म है, या फिर अगर आपके फ़ोन में कोई वीडियो प्लेयर है तो उस एप्लीकेशन को भी आप चूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए गैलरी को चूज़ किया, फिर डन। और आप यहाँ पे सिर्फ एक नहीं बल्कि मल्टीपल एप्लीकेशन भी लगा सकते हो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे गैलरी को दिया। अब सपोज मैं यहाँ पे Youtube को भी देना चाहता हूँ, तो Youtube को मैंने सर्च करके ऐड कर दिया। अब यहाँ पे दो एप्लीकेशन मैंने अभी ऐड किया, गैलरी और Youtube। तो इन दो एप्लीकेशन को जैसे ही मैं ओपन करूँगा ऑटोमेटिकली मेरा फ़ोन लैंडस्केप मोड पे चला जाएगा या फिर ऑटो ओरिएंटेशन इसका ऑन हो जाएगा। तो इसके लिए देन कंडीशंस के ऊपर फिर चूज़ करना है, देन स्क्रीन ओरिएंटेशन एंड यहाँ पे तीन ऑप्शन है, जैसे कि ऑटो रोटेट हो गया आपका, पोर्ट्रेट हो गया, लैंडस्केप हो गया। तो आप अपने अकॉर्डिंगली दे सकते हो। मैंने यहाँ पे ऑटो रोटेट पे चूज़ किया, अब डन। अब सेव कर दें या फिर डन। नाउ रूटीन यहाँ पे सेव हो चुका है। अभी अगर आप देखो तो मेरा ऑटो रोटेट यहाँ पे ऑफ है, बट जैसे ही मैं Youtube को ओपन किया ऑटोमेटिकली मेरा ऑटो रोटेट एनेबल हो गया एंड जैसे ही मैं Youtube से बाहर आया ऑटोमेटिकली मेरा ऑटो रोटेट ऑफ हो गया। सो गाइज ये था कुल पांच इंपॉर्टेंट routines. इनमें से आपको सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.